Hello everyone, welcome to Keystone Life Sciences. Previous lectures में हम लोग Polysaccharides के बारे में बात कर रहे थे और वहां पे मैंने आपको बताया कि Polysaccharides को दो डिफरेंट वेज में हम लोग क्लासीफाई करते हैं। पहला तो वो किस तरीके के मोनोसैकेराइड यूनिट से मिलकर के बने हुए हैं और दूसरा उनका बायोलॉजिकल फंक्शन क्या है। ठीक है, बायोलॉजिकल फंक्शन के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया कि जो Polysaccharides होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक तो स्टोरेज Polysaccharides और दूसरे स्ट्रक्चरल Polysaccharides, और दोनों के बारे में मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया। ठीक है, दूसरा हम लोगों ने जो क्लासीफाई किया था वहां पे हम लोगों ने Polysaccharides को उनकी मोनोसैकेराइड यूनिट के अकॉर्डिंग क्लासीफाई किया था। ठीक है, ये Polysaccharides हमने आपको बताया था कि वो सिंगल टाइप के मोनोसैकेराइड यूनिट से मिलकर के बने हो सकते हैं या फिर एक से ज्यादा मोनोसैकेराइड यूनिट से भी मिलकर के बने हो सकते हैं। ठीक है, अगर वहां पे सिंगल टाइप की मोनोसैकेराइड यूनिट है तो हम लोग Polysaccharides को बोल रहे थे होमोपॉलीसैकेराइड्स, होमोपॉलीसैकेराइड्स, Polysaccharides. ठीक, और अगर वहां पे एक से ज्यादा मोनोसैकेराइड यूनिट प्रेजेंट हैं, एक से ज्यादा टाइप की मोनोसैकेराइड यूनिट्स प्रेजेंट हैं, तो उनको हम लोग कहते हैं Heteropolysaccharides, Heteropolysaccharides. Last lecture में हमने आपको जितने भी स्ट्रक्चरल और स्टोरेज Polysaccharides बताए, चाहे हमने बात की हो वहां पे सेलुलोज की, सेलुलोज की, चाहे हमने वहां पे बात किया हो स्टार्च की, स्टार्च की, चाहे हमने ग्लाइकोजन की बात की हो, चाहे हमने काइटिन की बात की हो, ये जितने भी तरह के पॉलीसैकेराइड हमने आपको लास्ट लेक्चर में बताए, ये सारे के सारे किस कैटेगरी में थे? सब के सब सिंगल टाइप की मोनोसैकेराइड यूनिट से मिलकर के बने हुए थे, इसलिए हमने इनको क्लासीफाई किया था होमोपॉलीसैकेराइड्स में। ठीक है, आज हम लोग बात करेंगे Heteropolysaccharides के बारे में। ठीक है, तो Heteropolysaccharides बाय डिफिनीशन मैंने आपको कल बताया था कि Heteropolysaccharides के पास में एक टाइप से ज्यादा टाइप की मोनोसैकेराइड यूनिट होंगी। ठीक है, तो कैसे बने होंगे? They are composed of composed of more than than one type of one type of monosaccharide unit, monosaccharide unit. ठीक, यहां पे एक डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मोनोसैकेराइड्स प्रेजेंट होंगे। ठीक है, ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मोनोसैकेराइड्स प्रेजेंट होंगे। ठीक है, तो इसका मैंने आपको एक एग्जांपल भी बताया था, एक स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड है, बहुत ही कॉमन एग्जांपल है, मैंने आपको बताया भी था कल, जैसे कि पेप्टाइडोग्लाइकन, पेप्टाइडोग्लाइकन।
पेप्टाइडोग्लाइकन, पेप्टाइडोग्लाइकन, ठीक है। Peptidoglycans होता क्या है, मैंने आपको बताया था, these are the major component of, major component of bacterial cell wall, bacterial cell wall. ये बैक्टीरिया की सेल वॉल का एक मेजर कंपोनेंट होता है, ठीक है। और ये एक मोनोसैकेराइड, ये दो तरीके के मोनोसैकेराइड से मिलकर के बना होता है और दोनों ही अमीनो शुगर्स होती हैं, ठीक है। दो तरीके के मोनोसैकेराइड यूनिट से मिलकर के बना होता है और दोनों ही क्या होती हैं, दोनों ही अमीनो शुगर्स होती हैं, ठीक है, अमीनो शुगर्स। और वो अमीनो शुगर्स कौन कौन सी होती हैं, वो होती हैं N acetyl, N acetyl glucosamine, glucosamine and N acetyl, N acetyl muramic acid, muramic acid, ठीक है। सबसे पहले ये दोनों शुगर्स आपस में जुड़ते हैं और एक डाइसैकेराइड बनाते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा, जब पेप्टाइडोग्लाइकन बनेगा तो वहां पे जो यूनिट्स होंगी वो रिपीटिंग यूनिट क्या होगी, ये दोनों रिपीटिंग यूनिट्स वहां पे पाई जाएंगी। एक तो हमारा एन एसिटिल ग्लूकोसामीन होगा, दूसरा हमारा एन एसिटिल म्यूरामिक एसिड होगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा, ये हमारा एन एसिटिल ग्लूकोसामीन और एन एसिटिल म्यूरामिक एसिड, ये दोनों आपस में जुड़ करके एक डाइसैकेराइड बनाएंगे। ये क्या है, मोनोसैकेराइड, ये क्या है, मोनोसैकेराइड, दो मोनोसैकेराइड आपस में जुड़े, ठीक है, और क्या बनाएंगे, ये बनाए एक डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड बन जाता है, ठीक है। और अब यही डाइसैकेराइड बार बार रिपीट होता है, रिपीटिंग यूनिट में डाइसैकेराइड जुड़ते चले जाते हैं, N A G plus N A M, ठीक है। तो रिपीटिंग डाइसैकेराइड्स यहाँ पे जुड़ते हैं और इस तरह से एक पॉलीसैकेराइड बनकर के तैयार होता है जिसको हम लोग कहते हैं पेप्टाइडोग्लाइकन या फिर म्यूरिन। तो ये एक, एक तरीके का स्ट्रक्चरल पॉलीसैकेराइड है, ठीक। दूसरा एग्जाम्पल एक बहुत ही कॉमन और इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है जो आपको यहाँ पे याद रखना होगा क्योंकि आगे चल के हमें इसकी बहुत जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। वो है हमारा glycosaminoglycans, ग्लाइकोसा, glycosaminoglycans, ठीक। glycosaminoglycans के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक। ये बेसिकली है क्या, ये एक तरीके के Heteropolysaccharides होते हैं जो कि ज़्यादातर एनिमल्स और बैक्टीरिया में पाए जाते हैं, ये प्लांट में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो glycosaminoglycans हैं क्या, ये बेसिकली Heteropolysaccharides हैं, Heteropolysaccharides हैं, ठीक, इनमें ब्रांचिंग नहीं होती है, ये अनब्रांच्ड होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं, ठीक, और निगेटिवली चार्ज्ड होते हैं, निगेटिवली चार्ज्ड होते हैं, निगेटिवली चार्ज्ड, निगेटिवली चार्ज्ड होते हैं, ठीक। ये तीन चीजें यहाँ पे आपको याद रखनी। पहला तो ये हेटेरोपॉलीसैकेराइड है, दूसरा ये अनब्रांच्ड होते हैं, इनमें कहीं भी ब्रांचिंग नहीं होती है, ठीक है, और ब्रांचिंग नहीं होती है, इसके अलावा ये निगेटिवली चार्ज होते हैं। इसका मतलब यहाँ पे कोई ना कोई एक निगेटिवली चार्ज ग्रुप प्रेजेंट होगा, और निगेटिवली चार्ज ग्रुप जो होता है वो मोस्ट ऑफ द केसेज में कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है या फिर सल्फेट ग्रुप होता है, ठीक है, सल्फेट ग्रुप होगा या फिर कार्बोक्सिल ग्रुप होगा, ठीक। यहां से निगेटिव चार्ज आएगा क्योंकि इसके पास भी निगेटिव चार्ज है, इसके पास भी निगेटिव चार्ज है, ठीक है। अब ये निगेटिव चार्ज कहां से आएगा? मैंने आपको बताया कि ये एक पॉलीसैकेराइड है, पॉलीसैकेराइड में एक मोनोसैकेराइड आएगा, ढेर सारे मोनोसैकेराइड जुड़ेंगे तो ये पॉलीसैकेराइड बनेगा। इसका मतलब जो हमारा मोनोसैकेराइड है उसके पास में कहीं पे एसिडिक ग्रुप है, इसका मतलब वो शुगर एसिड हो सकता है या फिर एक ऐसी शुगर हो सकती है जिसके पास में सल्फेट ग्रुप है, ठीक है। इन दोनों जगहों से क्या आएगा, हमारा निगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल आएगा, ठीक है। अब ये बनता कैसे है, थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। जो glycosaminoglycans होते हैं, they are composed of, they are composed of, composed of repeating, repeating disaccharide unit, disaccharide unit, ठीक। यहां पे एक रिपीटिंग डाइसैकेराइड यूनिट होगी। डाइसैकेराइड मतलब दो मोनोसैकेराइड आपस में जुड़े होंगे, ठीक है। अब यहां पे डाइसैकेराइड है, इसका मतलब दो मोनोसैकेराइड है। अब उन दोनों मोनोसैकेराइड में से, उन दोनों मोनोसैकेराइड में से एक monosaccharide, one of the sugar, one of the sugar of disaccharide unit, disaccharide unit is an acidic sugar, acidic sugar, ठीक, एन एसिडिक शुगर, ठीक है। अब इस एसिडिक शुगर को कहीं कहीं लिखा रहता है निगेटिवली चार्ज्ड शुगर, ठीक है, इसी को कहीं कहीं पे निगेटिवली चार्ज्ड शुगर भी लिखा रहता है, निगेटिवली चार्ज्ड शुगर, ठीक, तो ये दोनों चीजें आपको लिखी मिल सकती हैं और दोनों ही सही हैं। ठीक है, निगेटिवली चार्ज शुगर हम कहें या फिर एसिडिक शुगर कहें, अगर एसिडिक शुगर है वहां पे एसिडिक ग्रुप प्रेजेंट है तो निगेटिवली चार्ज होगा। ठीक है, अगर सल्फेट ग्रुप प्रेजेंट है तो क्या होगा, निगेटिवली चार्ज होगा। इसलिए चाहे एसिडिक शुगर आप कहिए चाहे निगेटिवली चार्ज शुगर कहिए। ठीक, तो इस डाइसैकेराइड यूनिट की जो एक शुगर होगी वो क्या होगी, वो निगेटिवली चार्ज होगी। ठीक, और अदर शुगर जो होगी, ठीक है, अदर जो शुगर होगी, दूसरी शुगर होगी या सेकेंड शुगर आप लोग कहें, second sugar, second sugar of disaccharide unit, disaccharide unit, unit is an, is an amino sugar, amino sugar. ठीक, मैंने आपको शुगर डिराइव्ड मॉलिक्यूल, जब आपको मोनोसैकेराइड डिराइव्ड मॉलिक्यूल बताया था तो वहां पे मैंने आपको अमीनो शुगर्स के बारे में बताया हुआ है। ठीक है, तो अमीनो शुगर में जो ज्यादातर शुगर्स होती हैं, मोस्ट ऑफ द केसेज में जो अमीनो शुगर होते हैं वो होती हैं N acetyl, N acetyl glucosamine, glucosamine होता है, ठीक है, या फिर N acetyl, N acetyl galactosamine होता है, टोसामीन होता है। ठीक है, शुगर के केस में, शुगर के केस में क्या होगा, जो हमारा अमीनो शुगर है वो या तो एन एसिटिल ग्लूकोसामीन होगा या फिर एन एसिटिल गैलेक्टोसामीन होगा। ठीक है, एक बार फिर से देखते हैं हम लोग glycosaminoglycans का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, एक बार फिर से रिपीट करता हूं। यहाँ पे देखिएगा, glycosaminoglycans बेसिकली कंपोज्ड होते हैं या बने होते हैं एक रिपीटिंग डाइसैकेराइड यूनिट से। उसमें दो मोनोसैकेराइड यूनिट होती हैं, पहले जुड़ के डाइसैकेराइड बनाती हैं और फिर वो डाइसैकेराइड यूनिट्स क्या होती हैं, रिपीट होती रहती हैं। ठीक है, अब उन डाइसैकेराइड यूनिट में से, ठीक है, जो डाइसैकेराइड यूनिट है हमारा, उनमें से एक शुगर जो होगी, एक शुगर उस डाइसैकेराइड यूनिट की वो क्या होगी, वो एक एसिडिक शुगर होगी। ठीक है, अब वो एसिडिक शुगर सल्फेट कंटेनिंग हो सकती है या कार्बोक्सिल ग्रुप कंटेनिंग हो सकती है, इसीलिए उसको कहा जाता है these are the negatively charge sugar. ठीक है, ये निगेटिवली चार्ज्ड शुगर होती है। ठीक, जो हमारी सेकेंड शुगर होती है, मतलब दूसरी जो शुगर होती है वो एक अमीनो शुगर होती है। ठीक है, और वो amino, amino sugar most of the cases में क्या हो सकती हैं, एन एसिटिल ग्लूकोसामीन हो सकता है या फिर एन एसिटिल गैलेक्टोसामीन हो सकती है। ठीक है, तो अगर हम लोग इस चीज को समराइज करें थोड़ा सा, glycosaminoglycans जिन चीजों से मिलकर के बने होते हैं, मैंने आपको बताया कि एक रिपीटिंग डाइसैकेराइड यूनिट होती है जिनमें से एक शुगर हमारी एसिडिक शुगर है और दूसरी अमीनो शुगर है। ठीक, तो अगर इस चीज को हम लोग समराइज करके लिखें तो यहाँ पे हम लोग इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है, पहली शुगर हमारी क्या है, एक एसिडिक शुगर है, एसिडिक शुगर है, ठीक, एक एसिडिक शुगर है। इसके साथ में जुड़ी होगी हमारी एक अमीनो शुगर। क्या जुड़ी होगी, एक अमीनो शुगर।
ठीक है, ये एसिडिक शुगर हो गया और ये अमीनो शुगर हो गया। ये हमारा क्या है, एक शुगर ये और एक शुगर ये, दो शुगर आपस में जुड़ी हुई हैं, ये मिलकर के क्या बनाती हैं, डाइसैकेराइड। ठीक है, क्या हो गया ये, डाइसैकेराइड। ठीक, ये बन गया हमारा डाइसैकेराइड। और यही डाइसैकेराइड रिपीट होता है एन टाइम्स। एन टाइम्स मतलब जितनी भी बार वहां पे जरूरत है उतनी बार ये रिपीट होगा और रिपीट होकर के एक पॉलीसैकेराइड बनाएगा। हेटेरोपॉलीसैकेराइड इसलिए बनाया क्योंकि यहाँ पे जो दो मोनोसैकेराइड दोनों जुड़ रही डाइसैकेराइड बनाने के लिए, ये दोनों डिफरेंट हैं, इसलिए ये एक हेटेरो हेटेरोपॉलीसैकेराइड। ठीक है, ये निगेटिवली चार्ज क्यों है, क्योंकि यहाँ पे एक एसिडिक शुगर प्रेजेंट है जिसके पास में निगेटिवली चार्ज ग्रुप है, इस वजह से ये निगेटिवली चार्ज होती है। ठीक है, ये पूरी पूरी बात हुई glycosaminoglycans की। ठीक है, अब कुछ इंपॉर्टेंट glycosaminoglycans हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, उनका फंक्शन क्या होता है, थोड़ा थोड़ा इसके बारे में यहाँ पे समराइज करूंगा। तो पहले मैं एक टेबल बना लेता हूं जिसमें आपको मैं सारे जो इंपॉर्टेंट glycosaminoglycans हैं उनकी लिस्ट, उनकी जो रिपीटिंग यूनिट है, उनके पास सल्फेट प्रेजेंट है कि नहीं, और ज़्यादातर जो glycosaminoglycans होते हैं वो किसी न किसी प्रोटीन से लिंक्ड होते हैं। ठीक है, तो कौन से glycosaminoglycans हैं जो प्रोटीन से लिंक होते हैं, कौन से नहीं लिंक होते हैं, इसकी एक लिस्ट मैं यहाँ पे प्रोवाइड करना लूँ, फिर उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूँ उनके बारे में। तो वो चीज़ें आपको याद रखनी है, वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो पहले मैं टेबल बना लूँ, फिर इसके बाद मैं डिस्कस करता हूँ। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट glycosaminoglycans की लिस्ट है जो यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है। इसके बारे में इनकी मोनोसैकेराइड यूनिट्स क्या क्या हैं, कौन सी एसिडिक शुगर है, कौन सी अमीनो शुगर है, ठीक है, कौन से प्रोटीन से अटैच्ड हैं, किनके पास सल्फेट है, ये पूरी लिस्ट यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट glycosaminoglycans की मैंने एक टेबल के फॉर्म में बनाई है। ठीक है, तो एक एक करके इनको देखते हैं। सबसे पहले है हाइलुरोनिक एसिड, या इसको हाइलुरोनैन भी बोलते हैं। ठीक है, हाइलुरोनिक एसिड में जो हमारी एसिडिक शुगर होती है वो होती है डी ग्लूकुरोनिक एसिड। ठीक है, और इसके पास में जो अमीनो शुगर है वो हमारी एन एसिटिल ग्लूकोसामीन है, या इसको हम लोग एन ए जी लिख देते हैं। ठीक है, और हमारा जो हाइलुरोनिक एसिड होता है इसके पास ना तो सल्फेट प्रेजेंट होता है और ना ही ये किसी प्रोटीन से लिंक्ड होती है। ठीक है, दूसरा हमारा आता है कंड्रोइटिन सल्फेट। कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट में आप देखिए यहाँ पे सल्फेट पहले से ही लिखा हुआ है, इसका मतलब इसके पास सल्फेट होगा। ठीक है, इसकी जो मोनोसैकेराइड यूनिट्स हैं उसमें जो एसिडिक शुगर है वो डी ग्लूकुरोनिक एसिड है। ठीक है, शुगर बी जो हमारी अमीनो शुगर है वो है एन एसिटिल डी गैलेक्टोसामीन। ठीक है, यहाँ पे डी मैंने नहीं लिखा है, ये सारी डी शुगर्स होती हैं। मैंने आपको बताया था कि लिविंग सिस्टम में ज़्यादातर डी शुगर्स पाई जाती हैं। ठीक है, डी गैलेक्टोसामीन होता है। ठीक है, और इस एन एसिटिल डी गैलेक्टोसामीन के साथ साथ यहाँ पे सल्फेट भी प्रेजेंट है और ये प्रोटीन से अटैच्ड भी होती हैं। ठीक है, इसके बाद आता है डर्मेटन सल्फेट। डर्मेटन सल्फेट में जो हमारी एसिडिक शुगर होती है वो दो तरह की एसिडिक शुगर्स वहां पे प्रेजेंट हो सकती हैं। ठीक है, दो तरह की एसिडिक शुगर्स प्रेजेंट हो सकती हैं। एक हमारा होता है डी ग्लूक्रोनिक एसिड, ठीक है, और दूसरा एल आइड्रोनिक एसिड। इन दोनों में से कोई एक, ठीक है, दोनों नहीं होंगी, कहीं पे कहीं पे ये हमारी ये वाली होगी, कहीं पे ये वाली होगी, ठीक है। और जो हमारा अमीनो शुगर है वो है एन एसिटिल डी गैलेक्टोसामिन, ठीक है, इसके पास सल्फेट भी है, सल्फेट लिखा हुआ है देख लीजिए यहाँ पे, इसके पास सल्फेट भी है, ये सल्फेट भी प्रेजेंट है यहाँ पे और ये प्रोटीन से अटैच भी होती हैं, ठीक है। उसके बाद आता है हिपेरिन सल्फेट। हिपेरिन सल्फेट में भी सिमिलर हमारी एसिडिक शुगर होती है, या तो हमारी ग्लूकुरोनिक एसिड होगी या एल आइडोरोनिक एसिड होगी, ठीक है। इसके पास में जो हमारा, जो हमारी अमीनो शुगर है वो होगी एन एसिटिल ग्लूकोसामिन, ठीक है। इसके पास सल्फेट भी प्रेजेंट है और ये हमारा प्रोटीन से भी लिंक होता है, ठीक। उसके बाद हिपेरिन है, हिपेरिन के पास में भी सेम मोनोसैकेराइड यूनिट प्रेजेंट होगी जो हमारी डी ग्लूकुरोनिक एसिड या एल आयोडोरोनिक एसिड में से कोई एक एसिडिक शुगर, ठीक है। जो हमारी अमीनो शुगर है वो एन एसिटिल ग्लूकोसामीन होगी, ठीक। इसके पास सल्फेट भी है और ये प्रोटीन से अटैच भी होती है, ठीक है। लास्ट में आते हैं केराटिन सल्फेट। केराटिन सल्फेट के पास जो हमारे दोनों शुगर्स हैं यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक। अभी तक आपने जितने भी glycosaminoglycans देखे ऊपर से लेके नीचे तक, सबके पास एक एसिडिक शुगर और एक अमीनो शुगर थी, ठीक है। लेकिन केराटिन सल्फेट के पास में हमारी जो पहली मोनोसैकेराइड यूनिट है वो होती है गैलेक्टोज, जो कि एक एसिडिक शुगर नहीं है, ठीक है। केराटिन सल्फेट के पास एसिडिक शुगर नहीं होती है, ठीक। वहां पे क्या होता है, गैलेक्टोज होता है, ठीक। गैलेक्टोज के साथ में जो हमारी अमीनो शुगर होती है वो क्या होती है, वो होती है एन एसिटिल ग्लूकोसामीन, ठीक। ये हमारे इसके पास सल्फेट भी प्रेजेंट होता है और ये प्रोटीन से लिंक भी होता है, ठीक। अब ये निगेटिवली चार्ज कैसे हुआ? निगेटिव निगेटिवली चार्ज इसलिए हुआ क्योंकि इसके पास में सल्फेट है, भले ही इसके पास एसिडिक शुगर नहीं है लेकिन इसके पास में सल्फेट है, इसलिए इसके पास में निगेटिवली निगेटिव चार्ज है, ठीक। अब यहाँ पे कुछ समझने वाली बात है, ठीक है, जिनको मैं स्टार बना के लिख करके आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात जो आपको याद रखनी है यहाँ से, ये पूरी टेबल आपको याद रखनी है, कौन कौन सी मोनोसैकेराइड्स कहाँ पे जुड़ती हैं, ठीक है, कौन सी प्रोटीन से जुड़ी हुई हैं, किनके पास सल्फेट है और किनके पास नहीं है, ये सारी चीजें आपको glycosaminoglycans में याद रखनी है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको और पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज, जो हमारा हाइलुरोनिक एसिड था, hyaluronic acid, hyaluronic acid is the simplest simplest glycosaminoglycans, ठीक, ये हमारा सिंपलेस्ट ग्लाइकोसामिनोग्लाइकन है, ठीक है। दूसरा, हाइलुरोनिक एसिड के पास में, हाइलुरोनिक एसिड के, के पास में सल्फेट नहीं होता है। इसके अलावा जितने भी glycosaminoglycans थे टेबल में सबके पास सल्फेट है, ठीक है। तो यहां पे हम लिख सकते हैं all glycosaminoglycans contains contains sulphate sulphate except एक्सेप्ट क्या, हाइलुरोनिक एसिड, हाइलुरोनिक एसिड। ठीक है, अगला हमारा आता है, अगला हमारा आता है जो हमारा लास्ट वाला था, keratin sulphate, keratin, keratin sulphate have no acidic sugar, no acidic sugar, इसके पास में कोई भी एसिडिक शुगर नहीं होती है। ठीक है, अब नेचर में जो हमारे जितने भी glycosaminoglycans हैं, they are specific, they are exclusively specific for animals और bacteria. They are found, all glycosaminoglycans found only in, only in animals, animals and bacteria, bacteria. They are not found in, they are not found in कहां पे, plant kingdom, plants, they are not found in plants. ठीक है, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि all glycosaminoglycans, all glycosaminoglycans are covalently linked to, covalently linked to proteins, proteins except, या फिर यहां से ऐसे लिख सकते हैं इसको, all glycosaminoglycans except, except, except hyaluronic acid, hyaluronic acid are attached to, are attached, attached to protein, protein, proteins to form proteoglycans, proteoglycans. ठीक, जितने भी glycosaminoglycans हैं सिर्फ हाइलुरोनिक एसिड को छोड़ के, मैंने टेबल में आपको दिखाया भी था, सारे के सारे किसी न किसी प्रोटीन से अटैच्ड होते हैं। क्या बनाते हैं अटैच होके? प्रोटियोग्लाइकन्स बनाते हैं। ठीक है, अब प्रोटियोग्लाइकन्स बनता कहाँ पे है, ये इंपॉर्टेंट चीज है, इसको आपको याद रखना है। कैसे बनता है, कौन कौन सी यूनिट्स वहां पे होती हैं, थोड़ा सा इसके बारे में भी देख लेते हैं, आगे चल के इसके बारे में डिटेल में बात करूंगा। ठीक है, formation of, formation of proteoglycans, proteoglycans glycans occurs, occurs in, कहां पे occurs in Golgi body, Golgi body, ठीक है। अब गाल्गी बॉडी में होता क्या है, मैंने आपको बताया था गाल्गी बॉडी में प्रोटीन्स का ओ लिंक ग्लाइकोसाइलेशन होता है, ठीक है। वहां पे ग्लाइकोप्रोटीन्स बनती हैं, जब वहां पे ग्लाइकोसाइलेशन होता है तो ग्लाइकोप्रोटीन्स बनती हैं। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो हमारी मोनो, जो हमारी पॉलीसैकेराइड यूनिट है उससे प्रोटीन आकर के जुड़ेगी। तो जुड़ती कैसे है प्रोटीन, वहां पे एक लिंक टेट्रापेप्टाइड होता है, सॉरी लिंक्ड टेट्रासैकेराइड होता है, ठीक। क्या होता है, लिंक टेट्रासैकेराइड, लिंक टेट्रासैकेराइड होती है। गाल्गी बॉडी के अंदर ये सारी चीजें होती हैं। एक लिंक टेट्रासैकेराइड होती है और इस टेट्रासैकेराइड में एक जाइलोज होता है, जाइलोज होता है, दो गैलेक्टोज होते हैं, दो गैलेक्टोज होते हैं, एक ग्लूकुरोनिक एसिड होता है, ग्लूकुरोनिक एसिड होता है, ठीक है, एक ग्लूकुरोनिक एसिड होता है। ये जाइलोज जो होता है ये जाकर के जुड़ता है किसी भी प्रोटीन में, मतलब जो हमारी प्रोटीन है जिस पे ये जाकर के हमारा पॉलीसैकेराइड जुड़ना है, जिसको जिसको प्रोटियोग्लाइकन में कन्वर्ट होना है, ठीक है, ऐसी किसी प्रोटीन में एक हमारा सीरीन रेजिड्यू होता है, ठीक है, और सीरीन जो होती है वो OH कंटेनिंग अमीनो एसिड्स होती हैं, उनके पास में हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है, ठीक है। तो सपोज that ये एक सीरीन है, ठीक है, और इस सीरीन के पास में ये OH ग्रुप था, ठीक है, तो ये जो जाइलोज है ये इसके साथ में ओ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के थ्रू जुड़ जाता है। इस सीरीन के OH से क्या होगा, ये ओ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के थ्रू जुड़ जाएगा। यहाँ पे क्या बन जाएगा, ओ ग्लाइकोसिडिक ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ठीक, ये ओ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के थ्रू जुड़ जाएगा। ये हमारी प्रोटीन है। अब इस प्रोटीन के साथ में आकर के क्या जुड़ गया, हमारा जो लिंक टेट्रासैकेराइड था वो आकर के जुड़ गया। और ये सारा काम कहाँ हो रहा है, गाल्गी बॉडी में ही हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले लिंक टेट्रासैकेराइड आया, वो जो हमारी प्रोटीन है जिसको प्रोटियोग्लाइकन बनाना है उसमें एक किसी सीरीन रेजिड्यू के OH ग्रुप से ओ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के थ्रू जुड़ गया, ठीक है। पहला स्टेप ये हो गया। दूसरे स्टेप में जो हमारा ग्लाइकोसामिनोग्लाइकन है उसकी डाइसैकेराइड यूनिट एक एक करके आगे जुड़ना शुरू हो जाएगी, ठीक है। सपोज that ये हमारा, ये हमारी डाइसैकेराइड यूनिट है जिसके पास एक हमारी शुगर है ए, ठीक है, दूसरी हमारी शुगर है बी, ठीक। अब ये शुगर कुछ भी हो सकती है, कॉन्ड्राइटिन सल्फेट हो सकता है, कोई भी सल्फेटेड शुगर हो सकती है, ठीक। ये हमारा डाइसैकेराइड यूनिट है, ये आकर के यहाँ से जुड़ जाएगा, एक शुगर ये, एक शुगर ये, और ये फिर एन टाइम्स जुड़ता चला जाएगा। और जो हमारा रिजल्टिंग कंपाउंड बनेगा, जो हमारा रिजल्टिंग कॉम्प्लेक्स बनेगा, उसको हम बोलेंगे प्रोटियो क्या बनेगा? प्रोटियोग्लाइकन बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने आपको जो glycosaminoglycans बताए थे उनके थोड़े-थोड़े यूज हम लोग देख, तो कुछ glycosaminoglycans के फंक्शंस देखते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया हिपेरिन, हिपेरिन एक ग्लाइकोसामिनोग्लाइकन है, हिपेरिन, ठीक है। और आपने सुना होगा कि हिपेरिन क्या काम करता है। Heparin is the, is the anticoagulant, anticoagulant, ठीक, ये एंटीकोआगुलेंट की तरह काम करता है, ये ब्लड क्लॉटिंग को से प्रिवेंट करता है, ठीक है। इसके बाद आता है hyaluronic acid, hyaluronic acid, hyaluronic, hyaluronic acid, hyaluronic acid एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है of the, this is the important, important component of, component of vitreous, vitreous humour of eyes, eyes. और इसके अलावा it is the lubricating fluid, lubricating, lubricating fluid between the joints. Joints के बीच में जो लुब्रिकेटिंग फ्लूइड होता है वो किससे मिलकर के बना होता है? हाइलुरोनिक एसिड से मिलकर के बना होता है, ठीक है। एक और है हमारा chondroitin sulphate, chondroitin sulphate and keratin sulphate, keratin, keratin sulphate, keratin sulphate. These are the component of connective tissues. ये कनेक्टिव टिश्यूज में पाए जाते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज में पाए जाते हैं। एंड और इसके अलावा कहाँ पे पाए जाते हैं? इसके अलावा ये पाए जाते हैं ईसीएम में, मेजर कंपोनेंट ऑफ, बताऊंगा आगे चल के जब आपको ईसीएम पढ़ाऊंगा तो, major component of extra cellular matrix, extra cellular matrix के ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं, मेजर कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। और ये वहां पे क्या काम करते हैं इसके बारे में हम लोग एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट glycosaminoglycans हैं जो कि Heteropolysaccharides हैं, उनका फंक्शन है, ठीक है। तो इसके साथ ही हम हमारा होमोपॉलीसैकेराइड, Heteropolysaccharides, glycosaminoglycans और proteoglycans यहाँ पे फिनिश होता है, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में जब हम लोग मिलेंगे तो हम लोग ग्लाइकोकॉन्जुगेट्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। और ग्लाइकोकॉन्जुगेट्स में मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे दो मॉलिक्यूल्स होते हैं, एक हमारा ग्लाइकोप्रोटीन होता है, दूसरा ग्लाइकोलिपिड होता है। ग्लाइकोलिपिड्स के बारे में मैंने आपको मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर वाले जो हमारी लेक्चर सीरीज थी वहाँ पे मैंने डिटेल में बताया है, तो मैं ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड्स के बारे में बहुत ज़्यादा आपको नहीं बताऊंगा। यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ग्लाइकोप्रोटीन के बारे में बात करेंगे, ठीक है, और थोड़ा सा ग्लाइकोलिपिड के बारे में भी बात करेंगे, बहुत डिटेल में मैं यहाँ पे नहीं जाऊँगा, ठीक है। तो इस लेक्चर को हम लोग यहीं पे फिनिश करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में जब हम लोग मिलेंगे तो हम लोग ग्लाइकोकॉन्जुगेट्स के बारे में बात करेंगे। Thank you for watching, see you in next lecture.